श्री गुरुवे नमः। नमस्कार, मैं सूरज मिश्रा आप लोगों का astro गुरु astro Tak पर आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। ये आज तक का astro Tak विशेष प्रोग्राम आपके पास धर्म एवं ज्योतिष से जुड़ी विशेष जानकारियों को लेकर आता है। जी हाँ, आज हम बात करेंगे आपसे ऋषि पंचमी के बारे में। ऋषि पंचमी, जी हाँ, ऋषि पंचमी के दिन सातों ऋषि की पूजा होती है। यह ऋषि पंचमी कब मनाया जाता है? यह ऋषि पंचमी भादो मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को मनाया जाता है। इस बार ऋषि पंचमी भादो मास की शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को तारीख है तेईस, तेईस तारीख को इस बार हो रहा है। और ऋषि पंचमी में आप जिस भावना से सप्तऋषि की पूजा करेंगे, सप्तऋषि उस भाव को पूर्ण कर देते हैं। पुराणों में ये जो सप्तऋषि बताए गए हैं, खास करके विष्णु पुराण के अनुसार उसमें बताए गए हैं वशिष्ठ, कश्यप, अत्रेय, जमदग्नि, गौतम, विश्वामित्र और भारद्वाज, ये सात ऋषि हैं। और ये सात ऋषि आप आकाश गंगा में भी देखते हैं, सप्तऋषि सप्तऋषि मंडल दिखता है। कहा जाता है सप्तऋषि मंडल से जो भी कुछ मांगे जाते हैं वो पूर्ण होते हैं। और वो आज के ही दिन सप्तऋषि की जिस दिन पूजा होती है उस दिन कहा जाता है कि उन्हें एक, चाहे जिसके पास जैसी शक्ति हो, केले के पत्ते पर भी कर सकते हैं उनकी पूजा आप, या काठ का चौका बना दें उन पर उनकी पूजा करें। जिस व्यक्ति को पुत्र की प्राप्ति नहीं हो रही हो, संतान की प्राप्ति नहीं हो, पुत्र का संदर्भ यहाँ संतान से, संतान की प्राप्ति नहीं हो रही हो, पुत्र या पुत्री की प्राप्ति नहीं हो रही हो, तो वो चाहता है कि मुझे संतान हो, पुत्री हो, तो वो सप्तऋषि की पूजा पति पत्नी साथ में बैठ के करे और पूजन में फल का भोग लगाए। और उस फल का भोग लगाने के बाद, पूजन के समाप्ति होने के बाद, वह बच्चों में बांटे उस फल को। जितने अधिक से अधिक बच्चों को जाकर वो फल खिलाए, शीघ्रति शीघ्र संतान की प्राप्ति हो जाती है। जिस लड़की की शादी नहीं हो रही हो, उसके माता-पिता काफी परेशान हैं, वो स्वयं ही बैठकर सप्तऋषि की पूजा करें और पूजन के उपरांत आसपास कोई नवदंपति हो वहां जाकर अपनी पुत्री के हाथों से उन लोगों को भोजन कराएं, या किसी के पुत्र की पूजा नहीं हो रही, शादी नहीं हो रही तो पुत्र के हाथों से भोजन कराएं। ऐसा कराने से आप देखेंगे कि शीघ्र अतिशीघ्र आपकी शादी हो जाती है। और भोजन ही नहीं कराना, उन नव दंपति से आशीर्वाद भी लेना है। दूसरा, आपका कोई कार्य, मान लीजिए आप व्यावसायिक वर्ग हैं, लगातार आप व्यापार कर रहे हैं, घाटा हो जा रहा है, रुक जा रहा है, धन रुक जा रहा है, सप्तऋषि की पूजा करें। और सप्तऋषि की पूजा करने के उपरांत, जब आप सप्तऋषि की पूजा करते हैं, पूजा करने के उपरांत आप पशुओं को भोजन कराएं, आपके रुके हुए कार्य हो जाएंगे, बन जाएंगे। आप देखेंगे आपके रुके हुए जो भी कार्य हैं वो पशु के भोजन कराने से उस कार्य में वृद्धि हो गई। आपका कोई जमीन, जमीनी विवाद है, कोई न्यायिक समस्या चल रही हो, तो आप सप्तऋषि की पूजा करवाएं। संभव हो सके तो आसपास के में पंडित जी हों, उनको आपके उनको बुलाएं, या आपके कुल पुरोहित हों उनको बुलाएं, उनको बुलाकर सप्तऋषि की यदि पूजा करवाते हैं और तो आपका ये जो विवाद होता है ना वो समाप्त हो जाएगा। और पूजा के उपरांत एक चीज का जरूर ध्यान रखना है, यदि आपकी कानूनी समस्या को ठीक करना है, गृह विवाद को ठीक करना है, भूमि विवाद को ठीक करना है, तो पक्षियों को दाना देना पड़ेगा। पक्षियों को दाना देना। और ऐसी भी समस्या किसी के साथ हो रही कि संतति हो रही है और संतति की मृत्यु हो जाती है, संतति बच्चे बच नहीं रही हैं, तो इस अवस्था में ऐसे जातक को क्या करना चाहिए? ऐसे जातक को पूजन के उपरांत कौवों को भोजन कराना चाहिए। ध्यान से आप कौवों को भोजन कराएं, आप देखेंगे कि आपके घर संतत, जो संतति है उसकी आयु में दीर्घायु हो जाएगा। तो ऋषि पंचमी के महत्ता के बारे में, कैसे पूजा किया जाए और क्या फल मिल सकता है, इसके बारे में मैंने आपको बताया। आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद, साधुवाद, नमः पार्वती पतये। नमस्कार।